नमस्कार दोस्तों, एक जाम इत्र में एक बार फ़र से आपका स्वागता आशा करता हूँ, आप सबी अच्छे होंगे तो दोस्तों, एम्स B.S.C. नर्सिंग के लिए 21 सेशन के जिन केंडेर ने अट्रेस एक्जामनेशन दिया था उनकी 1st round, counselling और 2nd round की counselling process complete हो चुगी है 2nd round में कितनी seat vacant रही थी और उसकी जो counselling procedure है उसे related मेरे ओधरेटी वीडियोज आपको provide करवा रखे अब आपका doubt यह है कि क्या open round conduct करवाय जाएगा या नहीं करवाय जाएगा अगर open round conduct होगा तो वो कब तक होगा, होगा या नहीं होगा तो सारी जानकारी आपको इस वीडियो में लेगी, वीडियो को सुरुसायन तक जरूर देखिए अगर आपर चैनल पर नए है, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को तो बहुत से किया आने होले से वीडियो इसको नोटिपिशन आपको मिल सके तो दोस्तों अगर आप EMS की official website पर अगर आप देखेंगे तो आपके open round से रिल्टेट अभी तक कोई भी notification जारी नहीं किया गया है, जो आपका last notification था, वो आपका BAC nursing की second round counseling से रिल्टेट था, जो आपकी complete हो चुकी है तो जैसा कि आपका ये doubt है, कापी सारे candidate हैं, वो wait भी कर रहे हैं, कि open round में साइद उनका admission है, वो हो जाए EMS के किसी भी institute में, तो दोस्तों सारा depend करेगा seat vacant रहने पे, कि seat कितनी vacant रहेगी, या second round में जो जितनी भी seat vacant रहेती, वो सारी feel हो चुकी है या नहीं हो चुकी, उस प और गौरकपूर से भी, तो वहां के candidate ये बता रहे हैं, कि वहां जो जितनी भी seat थी, वो almost complete हो चुकी है, वहां पे कोई भी seat vacant नहीं है, अब कितनी सच है, कितनी जोट है, वो तो official notification आएगा, उसे में ही पता चल पाएगा, लेकिन अब भी जो फिलाल की update है, उसके according कि इन colleges म हैं, उनमे seat vacant है या नहीं है, ये official notification से ही पता चल पाएगा, तो अभी तक आपकी जो open round से related कोई भी notice जारी नहीं किया गया है, कब तक जारी किया जाएगा, ये सारा M से भी depend करता है, अगर previous share की देखा जाए, तो दोस्तों 5 से 7 दिन में इनका official notification जारी कर दिया जाता है, second round क counseling complete होने के बाद में, तो second round की counseling almost आपकी 26 परवरी को complete हो चुकी है, आपकी reporting process भी, उसके बाद में भी आपकी इतने time निकल चुका है, तो अभी तक भी कोई भी notification जारी नहीं किया गया है, तो इससे एक अनुमान ये लगा सकते हैं कि साइट हो सकता है कि second round में जो जितनी भी seat वेकेंट थी, वो सारी feel हो चुकी है, open round के लिए कोई भी seat वेकेंट नहीं रही है, इसके उल्टा भी हो सकता है कि साइट हो सकता है कि 15 से 20 seat वेकेंट रहें, तो जो candidate open round के लिए wait कर रहे हैं, तो उनकी लिए तो काफी अगर seat वेकेंट भी रहती है, ज्यादा आपकी seat वेके सकता है, तो possibility है, और बाकी depend करेगा कि seat वेकेंट पे, और यह मानिके चलिए कि अगर 15 से 20 seat है, overall जितने भी institute है, उनकी अगर count करके 15 से 20 seat वे open round के लिए वेकेंट रहती है, तो उसमें भी competition काफी tough होने वाला है, और उनमें जिन candidate का अच्छा score का क्यों वही admission ले पाएंगे, तो दोस्तों मेरा यही कहना है कि आप open round का weight ना करके, 2022 session के लिए अपनी preparation अभी से start कर दीजे, जिससे कि आपको 2021 में जैसा आपने score gain किया था, उससे अच्छा score आप gain कर पाएं, क्योंकि competition काफी tough होने वाला है 2022 के लिए भी, 2021 में लाकों की संक्या में candidate ने अपना address exam दिया थ तो उन में से BAC nursing के अगर बात की जाए तो 851 candidate के लिए ही seat थी, तो 851 candidate अपनी seat है, वो अपना admission ले चुके है, बाकी की जो candidate है वो 2022 का address exam देंगे, साथी 2022 में वो candidate भी participate करेंगे, जिन्होंने 10 प्लस टॉपने 12th है, वो pass out कर ली होगी, तो वो भी participate करेंगे, तो इस basis पे आप एक अनुमान लगा सकते हैं कि 2022 के लिए भी competition कितना tough होने वाला है, year by year आपका competition tough ही होगा, easy बिल्कुल भी नहीं होने वाला है, तो जो candidate अपनी preparation पहले से ही करके तियार रखेंगे, तो वो aims में अपना easily admission ले पाएंगे, मैंने steady material ओरड़ी है, आपको description box में link के मादिम से provide कर आ है, तो आप ebook format में ही आप online ही download कर सकते हैं, चाए आपकी conceptual ebook हो, या आपकी question practice के लिए ebook हो, या आपके mock test paper हो, या अगर previous year question paper है, उसके भी मैंने already videos में सारी information प्रवाइड करवा रखी है, चाए आपकी Hindi में हो या English language में हो, मैंने दोनों language में आपको सारे steady material प्रवाइड करवा रखा है, अगर इतना steady material आपको प्रवाइड करवाने के बाद में भी आप aims में admission नहीं ले पाते हैं, तो दोस्तों ये आपकी तरब से ही कुछ ना कुछ कमी रह जाती है, जिसे कि आप अपना target है, वो achieve नहीं कर पाते हैं, और साथ ही दोस्तों, जिन candidate का ये एक issue था, एक problem थी, किसर आप English language के जो candidate उनी के लिए study material प्रवाइड करवा रहे हूँ, जैसे कि जो objective e-books थी, वो English language candidate के लिए थी, अब हिंदी language के जो candidate है, हिंदी में जो preparation करते हैं, उनकी लिए भी मैंने हिंदी में आपको e-book प्रवाइड करवा दिये, जिसके आप अपनी question practice कर सकते हैं, जिसमें आपका 11th और 12th anxiety based complete syllabus उसमें cover किया गया है, उसका link भी आपको description box में दिया गया है, तो दोस्तों, ये हिंदी language के ब्याटियों के लिए है, जिसमें आप B.A.C. nursing और paramedical, अगर आप M's की preparation कर रहे हैं, तो यह आपके लिए काफी useful है, इसके लाव अगर आप other state के interest examination की preparation कर रहे हैं, जिसमें आपके physics, chemistry और biology पूछा जाता है, तो आप उसकी भी preparation आप इस e-book के basis पे complete कर सकते हैं, क्योंकि इसमें आपका 11th और 12th anxiety का physics chemistry और biology का complete syllabus इसमें cover किया गया है, और ये e-book आपको Hindi language में provide की जा रही है, कापी मेहनत करने के बाद में दोस्तों, आपक के लिए तियार किये गिए, तो आप इसको avail कर सकते हैं, और इसमें केवल objective questions आपको इसमें दिये गए हैं, जिससे कि आपके concept already clear है, तो आप इस e-book के basis पे अपनी practice कर सकते हैं, easy, medium, difficult, ton level के questions इसमें compile किये गए हैं, अगर आपने इसको भी अच्छे से follow कर लिया दोस्तों, औ और आपने इसको दो से तीन बार revision कर लिया, तो मैं 100% short ik साथ कहता हूँ, दोस्तों आपका इस से बाहर आपका एक भी question नहीं आएगा, अवेल करने के लिए description box में link दिया गया है, तो यह आप जरूर अवेल करें, अवेल करने की process बिल्कुल सेम है, जो link दिया गया है, उस प उसमें आपको यहाँ पर buy now का button दिखाए देगा, simply आपको इस पर क्लिक करना है, आप जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे, तो आपको अपनी details फिल करनी है, तो details में आपको अपना नाम, अपनी active email id, email id आपकी active नीचे ही, जिसके आपके पास में password हो, next आपको अपनी contact details फिल करनी है, क्योंकि यह e-book है, तो आप इसको online ने download कर पाएंगे, आप next फे clicker के अपना payment confirm करेंगे, payment confirmation के बाद में download file का option आएगा, वहाँ से आप अपनी e-book को download कर सकते हैं, तो अब जो candidate जिनका, जो हिंदी language में अपनी preparation कर रहे हैं, तो उनकी problem भी solo हो गया है, वो हिंदी language की objective e-book के अपनी preparation कर सकते हैं, conceptual हिंदी की में जल्दी आपको provide करवा दूँगा, तो उससे भी आप अपनी चाहिए need की हो, या address state के interest examination की हो, भी आप preparation कर सकते हैं, साथ ही M's की भी आप preparation कर सकते हैं, और mock test paper, previous execution paper, मैंने हिंदी और English, दोनों language में provide करवा रहे हैं, तो आप मेरे पुर Instagram का link आपको description box में दिया गया है, और latest notification के लिए आप टेलिग्राम जुरूर जोइन करें, उसका link पे आपको description box में दिया गया है, तो वहाँ से आपको अगर कोई भी latest update आती है, उसका notification आपको टेलिग्राम से भी पता चल जाएगा, जै कोई भी state हो, सभी state की information आपको मारे च करना है कि आप open round का wait ना करके, आप अपनी 2022 की preparation अभी से start कर दे, wait ना करें, application form कब से start होंगे, अगर आप अभी से अपनी preparation स्टार्ट करेंगे, तो दोस्तों आप definitely अपना जो admission है, वो EMS daily में भी secure कर पाएंगे, अदरवाइस आप सोच विचार करने में ही time waste करेंगे, तो आ सारा सब कुछ यह आपे depend करता है, कि आप अपना carrier है, वो किस वे में लेकर जाना चाते हैं, और अपना time में वो किस तरह किसी utilize करना चाते हैं, तो आई हो दोस्तों, मिलते next new video में, next new update के साथ में, धन्यवाद, जेहीं, जे भारत.